कंट्रोल स्टेटमेंट के हमने if else देख लिया, गो टू देख लिया, स्विच देख लिया, लूप तीनों देख लिए, while do, while for and extra जो दो कीवर्ड्स थे ब्रेक और कंटिन्यू, ये भी देख लिया। अब हम देखते हैं function. तो function क्या होता है? जिस तरीके से हम लूप जो है ये क्या होता है कि अगर सेम जो लाइन है हमें बार बार एग्जीक्यूट करनी पड़ रही है कोई एक स्पेसिफिक लाइन, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि लूप यूज़ करते हैं। तो एक नंबर ऑफ जो लाइंस है और उसको हम लूप बॉडी में डाल दिया हमने, तो वो हमारे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, कंडीशन के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट होंगी। अब क्या होता है function. Function किस लिए हम यूज़ करते हैं कि जब हमारा प्रोग्राम काफ़ी लार्ज होता है तो उसको मेंटेन करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, तो उस वक्त हम क्या करते हैं कि एक बड़े से बड़े जो प्रोग्राम होता है उसको छोटे छोटे पार्ट में हम डिवाइड कर देते हैं और हर एक मॉड्यूल को हम पहले कंप्लीट करते हैं। तो मॉड्यूल वाइज हम कंप्लीट करते हैं। इससे क्या होगा कि रीडेबिलिटी बढ़ जाती है प्रोग्राम में। अगेन कि अगर क्या है कि एक जैसे हमें बार बार कम कैलकुलेट करना पड़ रहा है, जैसे कोई भी एरिया हो गया, कोई कैलकुलेशन हो गया, कोई पावर हो गया, कोई भी एक ऐसा चीज़ जो कि हमें प्रोग्राम में बार बार ज़रूरत पड़ रही है, तो बार बार हम प्रोग्राम तो लिख नहीं सकते, क्योंकि अगर लिखेंगे तो उससे क्या होगा कि सेम जो टास्क है उसके लिए हम हो सकता है दस बार यूज़ किया और एक बार करने के लिए फोर लाइंस एग्जीक्यूट कर रहे हैं, यानी कि फोर्टी लाइंस हमारा जो है एग्जीक्यूट करने पड़ेंगे और हर एक बार सेम टास्क। तो उसके से बचने के लिए हम क्या करते हैं, function यूज़ करते हैं। Function के थ्रू हम क्या करते हैं कि जो हमारा सेम रिपीटेटिव टास्क होता है उसे को एक अलग function में हम लिख देते हैं और जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है पड़ेगी तो हम उसको क्या करते हैं, कॉल करते हैं और रन करते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि हमारा प्रोग्राम की रीडेबिलिटी इम्प्रूव होती है, उसके बाद हमारा मेंटेनेंस इजी हो जाता है, हाँ, और प्रोग्राम हाँ प्रोग्राम शॉर्ट भी हो जाता है। इसके क्या है कि दो जो टाइप्स हैं, जनरली टू टाइप्स के function है, एक है हमारा लाइब्रेरी function और दूसरा है user defined function. Library function जैसे हमने यूज़ किया print F, scan F, main function, ये वो function होते हैं जो पहले से सी लाइब्रेरी में डिफाइंस हैं, इनका मीनिंग पहले से सी लाइब्रेरी में डिफाइंस है। उसके बाद जो है यूज़र डिफाइंड function, ये function क्या होता है, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है माई function एटसेट्रा, ये function हम खुद से डिफाइन करते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। और ये जो function का नेम होता है कोई भी वैलिड आइडेंटिफायर हो सकता है। तो हम ज़्यादा सी लाइब्रेरी function पे मतलब बात नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये डिफाइन है और इसको हमें बस एज it is use करना है। जो सबसे ज़्यादा हमें देखना है और वो करना है वो हमारा यूज़र डिफाइंड function कि कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं, कैसे कॉल कर सकते हैं, तो ये अब हम देखते हैं।